नमस्कार, आज हम सूरदास के जो पद हैं उनका सारांश करेंगे। अत्यंत सरल शब्दों में आज इसका सारांश पढ़ रहे हैं। सूरदास जी ने इन पदों को गोपियों के श्री कृष्ण के प्रति गहन प्रेम को दर्शाते हुए रचना की थी। जब श्री कृष्ण भगवान मथुरा चले गए थे तो गोपियाँ बहुत व्याकुल हो उठी थी और श्री कृष्ण के मित्र उद्धव को कभी उलाहना देती हैं तो कभी उस पर ताना करती हैं। वे उद्धव जी को कहती हैं कि तुम तो बहुत भाग्यशाली हो कि कृष्ण के प्रेम के चक्कर में नहीं पड़े हो। तुमने श्री कृष्ण के साथ रहते हुए भी उनसे प्रेम नहीं किया। वो कहती हैं कि हम ही ऐसी मूर्ख हैं जो श्री कृष्ण के प्रेम में ऐसे चिपटी हुई हैं जैसे चींटियां गुड़ से चिपक जाती हैं। दूसरे पद में फिर वह उल्हाना देती हुई कहती हैं कि अब हमारे मन की आशा मन में ही रह गई है। जिस कृष्ण के लौट आने की आशा हमारे मन में बनी हुई थी वह तुम्हारी योग साधना के संदेश को सुनकर के समाप्त हो गई है, खत्म हो गई है। अब हम श्री कृष्ण के वियोग में किसी भी प्रकार का धैर्य नहीं रख सकती हैं, क्योंकि अब धैर्य का कोई आधार ही नहीं रह गया है। फिर तीसरे पद में वो कहती हैं कि श्री कृष्ण उनके जीवन का आधार है। किस प्रकार से श्री कृष्ण को उनके जीवन का आधार बताया है? जैसे कोई हारिल पक्षी होता है और उसके जो मुख में पकड़े हुए तिनके को अपने जीवन का वह आधार मानता है, उसी प्रकार से गोपियां श्री कृष्ण को अपने जीवन का आधार मानती हैं। योग का नाम तो उन्हें कड़वी ककड़ी के समान लगता है। योग साधना तो उनके लिए है जो प्रभु श्री कृष्ण से प्रेम नहीं करते हैं। चौथे पद में वो व्यंग्य करती हुई कहती हैं कि हरि उनके साथ राजनीति कर रहे हैं, यानी श्री कृष्ण भगवान उनके साथ राजनीति कर रहे हैं, क्योंकि वह जन्म से ही चालाक थे और अब तो राजनीति के दांव पेच भी उनको आ गए हैं। पहले राजनीतिज्ञ जनता की भलाई के लिए आगे आगे फिरते थे, किंतु अब वे प्रजा के प्रति अन्याय कर रहे हैं। ऐसे ही श्री कृष्ण हमें योग साधना करने के लिए कहकर हमारे प्रति अन्याय ही तो कर रहे हैं। वो ये प्रश्न उद्धव जी को पूछती हैं और कहती हैं कि श्री कृष्ण का यह व्यवहार किसी भी प्रकार उचित नहीं है।